नमाशकार आदाप सस्रीयकाल राम राम मेरे प्यारे दोस्तों एक बार फिर आपके अपने चैनल रतलाम नामली मंडी भाव में आपका स्वागत है उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे मैं भी अच्छा हूँ दोस्तों आज गुंतीस अक्टुमबर 2023 और दिन रह विवार उ समय हुआ है शाम 5 बजे का जी यहां दोस्तों शाम 5 बजे का अब हम पहुँचे रतलाम प्याज मंडी में सीधे नजारा आप पीछे का देख रहे हैं जी यहां दोस्तों देख लीजिए आ पूरा नजारा अच्छी खासी आवक जो है वो रतलाम मंडी में हो चुके हैं लगबग लगबग और लगातार वहां जो है काफी स्पीड से काफी तेजी से जो है वो रतलाम में आ रहे हैं जी यहां दोस्तों जब हमने यहां का पीछे का वीडियो बनाया उसके बाद जैसी हम भान निकन लगे तो उसके बाद गेट के वहां पहली हम वापिस रुख गया है क्योंकि इत्ती स्पीड से वहां आ रहे हैं तो हमने सोचा कि वह वीडियो भी आपको डाल देंगे किती स्पीड से जो है वहां रतलाम प्याज मंडी में आ रहे हैं अभी जैसा कि आपने देखा यह पूरा नजारा जो है पीछे का नजारा है सीधे वहां पी इसका इसके बारे में आगने वाले समय में क्या भाव़ बन सकते हैं तो इस पर थोड़ी सी छूटी सी रिपोर्ट आपको हमने कुशिश करिए किसानों को तक पहुचा दें ताकि शायद हो सकता है कि कुछ उनको भी लाब मिल सके तो दोस्तो उस बारे में हम इत्ता ही कहना चाहेंगे कि अब जैसे कली रात को ही ये जो है नोटिफिकिशन जो है सरकारी की तरफ से जारी हुआ है कि सरसर टुपे से कम पे जो है अब निर्यात नहीं होगा तो अब इसका जो असर है वो अभी एक दो दिन जो है दो एक दिन अब मैं मान के चलता हूँ कि मंडी में देखने को मिलेगा जी यहां दोस्तो एक दो दिन मंडी में देखने को मिलेगा क्योंकि वेपरियों को भी समझना पड़ेगा कि किसे क्या भारा भीजना है माल जाएगा कि नहीं जाएगा कि कित्ता जाएगा तो वो इस्तितिमें अबी एक-दो दिन बजार में थोड़ीसी नर्मी रह सकती है जी यहां दोस्तो आप फिर सुन लीजिए एक दो एक या दो दिन दो या तीन दिन जदा से जदा नर्मी रह सकती है बजार में इससे अदा नर्मी नहीं रहेगी क्योंकि चक्कर यह है दोस्तों कि किसानों को पास जो है वो माल नहीं है यह जो किसान अभी आप जो इत्ती भीड़ देख रहे हैं यह जो कल न्यूज आई है और किसान थोड़े से घबरा गए हैं किसान थोड़े से डर गए हैं तो वो जो है रतलाम की तरफ ज जो है वो एवरेज भाव जो है वो बना हुआ है इसमें दो चार उपे उपर नीचे होगा सिप कम होगा इससे अधा नहीं होगा जैसा कि अभी आप ये नजारा देख रहे हैं दोस्तो ये रतलाम मंडी जैसे हम भाल निकलने लगे तो उसका नजारा है देखिए लगातार वा परी जो माल भार भेजते हैं उनको भी कुछ चीजे समझनी पड़ेगी उनको भी चीजे कैसे क्या भार भेजना है या नहीं भेजना है तो उसका दो-तिन दिन असर रहेगा क्योंकि प्याज जदा है नहीं दोस्तो किसानों के पास में लगबग आप ये मान के चलिए एंड निर्याद रुख जाए उन्होंने इसलिए ये कदम जो है मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने उठाया ताकि उनको सरकार को भी पता है कि 10-15 दिन बाद 20 दिन बाद नहीं प्याज के आवक जो है वो मंडियों मा जाएगी तो फिर कोई इत्ती दिक्कत नहीं रहेगी तो सरक कदम उठाया है दोस्तों उन्होंने पूरी तरीके से बेंड नहीं करा है सिब इसलिए नहीं करा है कि निर्याद जो है वो कम से कम बंध हो जाए अभी कुछ दिनों के लिए तो इस सरकार यहीं चाहती थी कि कुछ दिनों के लिए निर्याद बंध हो जाए तो वो इस्तिति हूँ आप लोगों से 60-70 रुपे प्याज जाएगी मेरे इसाब से तो दोस्तो 60-70 रुपे प्याज जाएगी दो-3 दिन लगेंगे प्याज है नहीं दोस्तों प्याज बहुत काफी कम है और मुझे इसा लगी रहा है कि अभी 2-3 दिन थोड़ी सी आवक रहेगी दोस्तों दो-3 दिन के बाद जो है वह कम हो जाएगी अभी 2-3 दिन थोड़ा सा आवक का भी प्रेशर जो है वह बनावा रहेगा तो कुल मिलाकर यह स्ति पूरी तरीके से ऐसा कुछ नहीं होने वाला आप किसी भी यूटूब के चैनल के चकर में इन मत पढ़िए दोस्तों क्योंकि भाव डाउन नहीं होने हैं दो चार रुपे जो हैं अभी दो या तीन दिन की मद्दी हो सकती है इसके बाद आप देखेंगे कि भाव प्याज के भाव में वापिस उचाल आएगा जैसे ही आवक थोड़ी सी लिमिट होगी तो वापिस हमें उचाल देखने को पड़ेगा और मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि 60-70 रुपे के बीच में ये भाव बना रहेगा तो ये 10 तारीक तक दोस्तों मुझे लगता है कि 10 तारी तक जो है वो मंडियों में अवकाश रहेगा लगबग लगबग सभी मंडिया जो है वो बंद रहेगी तो दोस्तों ये स्थितिती मुझे अलग उम्मीद है आप लोग को जो जानकरी दी है वो अच्छी लगी होगी कोई घबराने वाली बात नहीं है दोस्तों ये 2-3 दिन तो दो-3 दिन बाद फिर आप देखेंगे कि अच्छे खासे जो है वो बने रहेंगे तो ये दोस्तों जानकरी थी एक छोटी सी जो हमने आप तक पहुंचा दी अगर किसी को और भी कोई जानकरी चाहिए तो कमेंड़ बागस में आप लिख सकते हैं हम कोशिश करेंगे कि जो है वो जानकरी दे सके तो अभी तक रतलाम क्याज मंडी में दोस्तों 300 के करीब वहां जैसा कि आप देख रहे हैं और लगातार वहां जो है वो बढ़ रहे हैं मंडी की तरफ और जो आवक और जो हमने आने वाले समय में भाव की जानकरी है वो भी आपको दे दी है तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ माया होगा जो चीज हमने बताई है तो चैनल को लाइक करिएगा दोस्तों शेर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद दोस्तों